Good evening all of you, स्वागत है आप सभी लोगों का Bihar Adda247 के यूट्यूब चैनल पे। आप सब लोग फटाफट आ जाइए। मैं देख पा रहा हूँ कि मेरे साथ कौन-कौन जुड़ा है। अरे क्लास स्टार्ट होगी तभी। हाँ हाँ हाँ, अभी जस्ट स्टार्ट हो गया। सब लोग शेयर कर दीजिए, सभी लोगों को, सभी लोगों को बालक शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, ताकि क्लास स्टार्ट हो जाए। कोटि कोटि प्रणाम सभी लोगों को, नमस्ते सभी लोगों को, गुड इवनिंग। सब लोग शेयर करना शुरू कर दीजिए, सभी लोग शेयर करिए। सब गायब हैं थोड़ा, हमने कल वैसे बताया था आप लोगों को कि टाइम जो है ये थोड़ा क्या हो रहा है, चेंज हो रहा, जिसके कारण आप लोगों को थोड़ी असुविधा होगी। बाकी क्या कहते हैं, सेम टाइम चलेगा। तो चलिए सब लोग शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो आप लोग को अगर जितने लोग नए हमारे साथ जुड़े हैं, जो पहली बार देख रहे हैं, वो लोग अगर अड्डा 24/7 ऐप को इंस्टॉल नहीं किए हैं तो वो लोग बच्चा इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको premium study material, current affairs, job alerts, daily quizzes, subject wise quizzes, बहुत सारी चीज़ें आप एक्सेस कर पाओगे। और आप हमें जिस चैनल पे देख पा रहे हैं उस चैनल का नाम है Bihar Adda247। आप यहाँ पे आप लोग अगर नए हैं, जो पहली बार आए हैं, वो सब लोग से सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं। आज बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए लाए गए हैं, जो जहां से एक क्वेश्चन से दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट इस, इससे फंसने वाले आप लोग के। तो आप सब लोग फटाफट हमें बताना शुरू कर दीजिए कि इसका आंसर क्या होगा। तो पहला क्वेश्चन हम लोगों के स्क्रीन पे आ गया है, क्या है लिखा, विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन हैं? यानी कि हरित क्रांति के जनक विश्व के किसको माना जाता है? तो विश्व के हरित क्रांति के जनक की अगर बात करें तो इसका आंसर क्या होगा? सब लोग बहुत अच्छे फटाफट आंसर बताना शुरू कर दीजिए। तो विश्व में हरित क्रांति के जनक की अगर हम बात करें तो हरित क्रांति के जनक की अगर बात करें तो ये हैं Norman E Borlaug. Norman E Borlaug साहब जो हैं, इनको विश्व की हरित क्रांति का जनक माना जाता है। अगर इंडिया की बात करें, इंडिया की अगर बात करें तो एम एस स्वामीनाथन जो हैं, ये इंडिया के हरित क्रांति के जनक हैं। जब इंडिया की बात किया जाए कि इंडिया के ग्रीन रेवोल्यूशन यानी कि हरित क्रांति के जनक किसको कहते हैं, तब अपना आंसर सही क्या होगा? तब अपना आंसर सही होगा एम एस स्वामीनाथन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बेमेल को ज्ञात कीजिए, यानी कि कौन सा ऐसा है जो मेल नहीं खाता है, बेमेल है। तो सभी लोग इसका आंसर फटाफट बताइए, निम्नलिखित में से बेमेल कौन सा है, सभी लोग बताइए। बहुत अच्छे। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब क्या होगा? लिखा साइकोलॉजी, फिजियोलॉजी, साइकोलॉजी, पैथोलॉजी या बैक्टीरियोलॉजी। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब क्या होगा?
बताइए सब लोग। साइकोलॉजी, तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या है, सब लोग बताइए। साइकोलॉजी की अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या है, सब लोग बताइए। बहुत अच्छे, तो यहाँ पे इसका सही जवाब जो होगा वो होगा साइकोलॉजी। साइकोलॉजी जो होता है ये मनोविज्ञान होता है, यानी कि मानसिक चेतना का जिसमें अध्ययन किया जाता है, विकास के बारे में अध्ययन होता है। बाकी शरीर से रिलेटेड है, बाकी अगर बात करें तो शरीर से, जैसे फिजियोलॉजी है तो शारीरिक विज्ञान का इसमें अध्ययन होता है। किसका अध्ययन किया जाता है? शारीरिक विज्ञान। शारीरिक विज्ञान जो है ये क्या करता है? अध्ययन करता है। और यहाँ पे अगर पैथोलॉजी की बात करें तो इसमें निदान विज्ञान आता है, यानी कि निदान विज्ञान क्या। बैक्टीरियोलॉजी की अगर बात करें तो इसमें जीवाणु विज्ञान का अध्ययन होता है, यानी कि हम कह सकते हैं बैक्टीरिया का। तो यहाँ पे अगर बात करें तो ये बच्चा जीवाणु विज्ञान से संबंधित है। क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन क्या है, लिखा है निम्नलिखित में से किस फसल में लौह प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। यानी कि यहाँ पे जो ऑप्शन आपको दिख रहे हैं इनमें पूछ रहा है किसमें प्रचुर मात्रा में लोहा पाया जाता है। कोई बात नहीं। गुड इवनिंग सभी लोगों को। सर आप गलत बता दिए question number two. Question number two गलत नहीं बता दिए हैं। साइकोलॉजी इसमें क्या है, क्वेश्चन नंबर टू में अगर देखें तो साइकोलॉजी जो होता है यही डिफरेंट है, बाकी डिफरेंट नहीं। क्या कह रहा है, बेमेल को ज्ञात कीजिए, जो मेल नहीं खाता है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस फल में लोहे की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है। तो लोहे की मात्रा की अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा किस में पाई जाती है, सब लोग बताइए। तो यहाँ पे इसका सही जवाब बेटा क्या होगा, लोहे की मात्रा किसमें सबसे अधिक पाई जाती है। तो लोहे की मात्रा की अगर बात करें, गुड परफॉर्मेंस, तो इसका सही जवाब क्या होगा, तो इसका सही जवाब होगा करौंदा। करौंदा की अगर बात करें तो इसमें लोहा के अलावा और भी बहुत सारे पोषक तत्व प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। तो लोहा, वैसे इसका सही जवाब जो होगा वो क्या होगा, लोहा। लोहा की अगर बात करें तो इसमें क्या होते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपकी पाई जाती हैं, तो लोहा इसका क्या होगा, सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है, लिखा है श्यामी। श्यामी जुड़वा शब्द का प्रयोग, श्यामी जुड़वा जो है इस शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, सब लोग बताइए आंसर। श्यामी जुड़वा शब्द का प्रयोग किसके लिए होता है, सब लोग बताइए। लिखा है फॉर सच, बताइए आंसर बताइए आप सब लोग। श्यामी जुड़वा का मतलब क्या होता है, सब लोग आंसर बताओ बालक। तो श्यामी जुड़वा की अगर बात करें तो यहाँ पे लिखा है, तो इसकी अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा, श्यामी जुड़वा। श्यामी जुड़वा उस ट्विंस को कहा जाता है जिनमें बोथ आर कंजक्टेड या कंजॉइंटेड, यानी कि जो दो जुड़वा बच्चे पैदा हों और वो दोनों एक दूसरे से जुड़े हों, उन्हीं के लिए ये शब्द इस्तेमाल होता श्यामी। क्या कौन सा शब्द यूज होता है, श्यामी शब्द यूज होता है। क्लियर है। तो श्यामी शब्द की अगर बात करें तो ये किसके लिए यूज होता है, तो ये किसके लिए यूज होता है, तो ऐसे जुड़वा बच्चे जो आपस में क्या होते हैं, जुड़े होते हैं।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस ग्रुप के जंतु प्राय रात्रिचर होते हैं? ये क्वेश्चन आसान है, इसको आप लोग आसानी से कर सकते हैं। तो सभी लोग हमें बताइए कौन सा ग्रुप ऐसा है जिसके रात्रिचर माने जाते हैं, यानी कि रात्रिचर होते हैं। सब लोग आंसर बताओ बालक फटाफट। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब बेटा क्या होगा, यानी कि कौन सा ऐसा ग्रुप है जो रात्रिचर जीव माने जाते हैं, यानी कि रात्रिचर हैं। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब बेटा क्या होगा, तो इसके सही जवाब की अगर बात करें तो देखिए ध्यान दीजिए, तो यहाँ पे इसका सही जवाब जो बच्चा है डी किस हिसाब से लगा रहे हो, यहाँ पे आंसर होगा क्या, मॉस्किटो, बैट, आउल, यानी कि मच्छर, चमगादड़, उल्लू। जब फिजिक्स पढ़ाया था तो मैंने बताया था कि चार जीव ऐसे हैं जो रात को सुनते हैं, एक मछली है, दूसरा मच्छर है और तीसरा अगर हम देखें मच्छर हो गया, मच्छर के अलावा चमगादड़ हो गया, चमगादड़ के अलावा अगर हम देखें तो उल्लू हो गया। ये चार जीव ऐसे हैं जो बच्चा रात को सुनने का काम करते हैं। किसको? रात को सुनने का काम करते हैं। अगला क्वेश्चन है, रेशम तंतु, रेशम पिच, नख और नखर निम्नलिखित में से होते हैं, बताइए ये किससे बने होते हैं। तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा, बोलिए सभी लोग। कुत्ता के साथ गलत करते जाते हैं, गुड परफॉर्मेंस, कुत्ता नहीं होता रात्रिचर। बताइए इसका आंसर क्या होगा। यहाँ पे अगर देखें तो ऑप्शन है फाइब्रिन, ऑप्शन है इलास इलास्टिन, ऑप्शन है केराटिन, ऑप्शन है कोलेजन। तो यहाँ पे इसका सही जवाब बेटा क्या होगा, सब लोग आंसर बताइए। यहाँ पे अगर देखें तो इसका करेक्ट आंसर की अगर बात करें तो इसका करेक्ट आंसर है बच्चा केराटिन। केराटिन जो होता है ये क्या होगा, सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, लिखा है मानव हृदय का प्रथम शल्य प्रत्यारोपण किया गया, यानी कि कहने का मतलब क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि कृत्रिम हृदय जो था उसका सफलतापूर्वक कब ट्रांसप्लांट किया गया। सर का टाइम चेंज हो गया क्या? हाँ। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। तो ऑप्शन की अगर बात करें तो ऑप्शन है विलियम डी वाइस, ऑप्शन है क्रिश्चियन बर्नार्ड, ऑप्शन है गरहार्ड हेंसन, ऑप्शन है जोसेफ लिस्टर। तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका सही जवाब बेटा क्या होगा, सब लोग आंसर बताइए फटाफट। तो इसकी अगर बात करें तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, सब लोग बताइए। तो यहाँ पे हमने आप लोगों को ये भी मैंने पढ़ाया है, क्या पढ़ाया था, बताया था डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड साहब जो थे इन्होंने सबसे पहले साउथ अफ्रीका, कहाँ पे बच्चा, साउथ अफ्रीका में, अगर हम यहाँ पे बात करें तो साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका में सबसे पहले इन्होंने सक्सेसफुली ट्रांसप्लांट किया था। अब जो सक्सेसफुली ट्रांसप्लांट किया था उस हृदय का नाम क्या था, तो उस हृदय का नाम था जार्विक सेवन, जो किससे बना हुआ था उसकी अगर बात करें तो बना था प्लास्टिक, और प्लास्टिक के साथ साथ अगर देखें तो एल्युमिनियम, इससे बना हुआ था। इंडिया में भी इसको ट्रांसप्लांट किया गया था।
इंडिया में अगर बात करें तो इंडिया में किसने ट्रांसप्लांट किया था? तो इंडिया की अगर बात करें तो जो जरा बच्चा इंडिया के बारे में ही भी जान लो। इंडिया की अगर बात करें तो केरल में जो एम्स है, क्या है बच्चा? एम्स है। केरल में जो एम्स है अगर हम देखें तो एम्स में ट्रांसप्लांट किया गया था। किसने किया था? उस डॉक्टर का नाम क्या था? तो उनका नाम था डॉक्टर वेणुगोपाल। क्या नाम था बच्चा? डॉक्टर वेणुगोपाल। डॉक्टर वेणुगोपाल की अगर बात करें तो इनके द्वारा ट्रांसप्लांट किया गया था। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन की ओर चले तो अगला क्वेश्चन बेटा है, लिखा सर्वप्रथम मानव हृदय प्रत्यारोपण हुआ, कहाँ हुआ था? लो इसका आंसर तो आप सब लोग आसानी से बता सकते हो। बताइए सभी लोग, मानव हृदय का सबसे पहले सफलतापूर्वक हृदय प्रत्यारोपण किया गया, कहाँ किया गया? ये कहाँ पूछा गया? जगह का नाम पूछा गया है, तो सब लोग जगह का नाम फटाफट बताइए। तो जगह का अगर नाम देखें तो इसका आंसर क्या होगा बच्चा? तो बहुत अच्छे, हमने अभी जस्ट बताया है कहाँ किया था सबसे पहले, तो सबसे पहले साउथ अफ्रीका में हुआ था। कहाँ हुआ था? साउथ अफ्रीका, अमेरिका नहीं। जस्ट अभी पिछले क्वेश्चन में बताया है कि जार्विक सेवन को सफलतापूर्वक साउथ अफ्रीका में डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड साहब ने ट्रांसप्लांट किया था। फिर भी आप लोग गलत कर दे रहे हो, इतनी जल्दी कैसे गलत हो जाता है मेरे लाल। अगला क्वेश्चन है, लिखा है कि मधुमेह के उपचार हेतु प्रयुक्त हार्मोन होना चाहिए। प्रयुक्त हार्मोन इंसुलिन का आविष्कार किसने किया था? तो इंसुलिन के आविष्कार की बात कर रहा। अभी तक आप लोगों ने इंसुलिन के काम के बारे में पढ़ा था, अब इंसुलिन के आविष्कार के बारे में आपको पढ़ना है। तो बताइए किसके द्वारा इसका आविष्कार किया गया था? सब लोग बताइए फटाफट। तो यहाँ पे आविष्कार की जब बात करते हैं तो यहाँ पे इसका आंसर सही होगा। क्या आंसर सही होगा? सी नहीं, इसका सही जवाब होगा F G Banting. F G Banting साहब जो थे, इन्होंने ही क्या किया था? इंसुलिन को डिस्कवर किया था। हमने आप सभी लोगों को बताया था कि इंसुलिन जो होता है उसका काम क्या होता है। इंसुलिन के काम की अगर बात करें तो इंसुलिन का क्या काम होता है बताओ बेटा। तो इंसुलिन के काम की जब हम बात करते हैं तो इंसुलिन का काम क्या होता है जरा बताइए सभी लोग। तो इंसुलिन जो है इसकी अगर बात करें तो ये क्या करता है? कंट्रोल ऑफ ग्लूकोज। ये क्या करता है? ग्लूकोज को कंट्रोल करने का काम करता है, यानी कि ग्लूकोज को कंट्रोल करता है। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति में ज्ञात सभी एंजाइम हैं। बताइए प्रकृति में ज्ञात सभी एंजाइम हैं, किस प्रकार के एंजाइम हैं? कार्बोहाइड्रेट से बने हैं या फैट से बने हैं या प्रोटीन से बने हैं या प्रोटीन एसीएस से बने, प्रोटीन एसीएस से बने। तो बताइए इसका सही जवाब बालक क्या होगा? सब लोग बताइए। बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब बेटा क्या होगा? सब लोग बताओ मेरे लाल बाल पाल। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब क्या है?
तो इसके सही जवाब की अगर बात करें तो इसका सही जवाब है प्रोटीन। जितने भी एंजाइम होते हैं उनकी अगर बात करें वो किसमें, किससे बने होते हैं, तो वो प्रोटीन से बने होते हैं। किससे बने होते हैं? तो प्रोटीन से बने होते हैं। अब एक और बात सभी लोग ध्यान दीजिए, अब प्रोटीन से तो बने हैं ये बात तो आप सबको समझ में आ गया, किससे बने हैं? प्रोटीन से बने। लेकिन यहाँ पे एक और बात ध्यान दीजिए, प्रोटीन से सारे के सारे एंजाइम बने होते हैं। इसके साथ साथ एंजाइम जो होते हैं ये होते क्या हैं? एंजाइम की अगर बात करें तो एंजाइम एक प्रकार के बायोकैटालिसिस होते हैं। क्या होते हैं? बायोकैटालिसिस होते हैं। यानी कि ये क्या हैं? ये एक प्रकार के बायोकैटालिसिस हैं, जैव उत्प्रेरक। हिंदी में क्या कहते हैं? जैव उत्प्रेरक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जैव उत्प्रेरक कहते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? लिखा है किसने आविष्कार किया था कि पेड़ पौधों में जीवन है? ये भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया। कोई ऐसा क्वेश्चन, अब आप कोई भी प्रैक्टिस सेट लगाइए, कहीं से प्रैक्टिस सेट लगाइए, कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपके रीच में ना हो। सारे क्वेश्चन आप लोगों के रीच में होते हैं। तो बताइए यहाँ पे इसका सही जवाब क्या है? रॉबर्ट कोच है, जेसी बोस है, या बेंजामिन फ्रैंकलिन है, या लुइस पास्चर हैं। इसका सही जवाब क्या होगा? तो यहाँ पे अगर देखें तो आप सभी लोग जानते हैं, इसके बारे में मैंने पढ़ाया भी था और इनसे रिलेटेड एक छोटी सी कहानी भी सुनाई थी आपको। तो यहाँ पे अगर बात करें तो इनका नाम था जगदीश चंद्र बोस। जगदीश चंद्र बोस ने क्या किया था? रिसर्च की थी, उन्होंने ही प्रूफ किया था कि पादप जो होते हैं ये सजीव होते हैं। जरा ये भी बताइए कि जगदीश चंद्र बोस के द्वारा एक किताब लिखी गई थी, उस किताब का नाम क्या है? जगदीश चंद्र बोस ने जो किताब लिखी थी उस किताब का नाम क्या है? जरा सब लोग, आप लोग हमें बताइए फटाफट। जगदीश चंद्र बोस साहब जो थे उन्होंने एक किताब लिखी थी, उस किताब का नाम क्या है? सभी लोग बताइए फटाफट। तो किताब की अगर बात करें तो किताब का नाम क्या है? अभी तक किसी का कमेंट नहीं आया है। यहाँ पे अगर देखें तो इस किताब का नाम था बच्चा करेस्कोग्राफ। क्या नाम था? करेस्कोग्राफ। करेस्कोग्राफ की अगर बात करें तो इसी किताब को लिखा गया था, किसके द्वारा लिखा गया था? जगदीश चंद्र बोस के द्वारा। अगला क्वेश्चन वाला क्या है? लिखा निम्नलिखित में से अलग चुनिए, सेलेक्ट द ऑड ओन, यानी कि निम्नलिखित में से अलग चुनिए। क्या अलग चुनना है? रीजनरेशन, पुनरुत्पादन, या बडिंग, या गैमेट्स, या फिजन। तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या? ये बहुत ही बारीकी इसमें अंतर है, आप अगर हल्के में लेंगे तो ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा। बताइए आंसर इसका क्या होगा?
बहुत अच्छे, नहीं मालूम है। देखो यहाँ पे देखें रीजनरेशन, जब रीजनरेट होता है तो न्यू सेल्स यानी कि नई कोशिकाएं क्या होती हैं, विकसित होती हैं। यानी कि जब रीजनरेशन होता है तो नई कोशिकाओं का क्या होता है, विकास होता, तो नई कोशिकाएं इससे बनती हैं। जैसे बडिंग की अगर बात करें तो बडिंग एक प्रकार का रिप्रोडक्शन होता है। रिप्रोडक्शन होगा उसमें भी नई कोशिकाएं ही बनती हैं। रिप्रोडक्शन के दौरान भी क्या बनती हैं, न्यू सेल्स बनती हैं, यानी कि नई कोशिकाएं बनती हैं। क्लियर हो गया। अब देखो जैसे यहाँ पे फिजन देख लो, फिजन की अगर बात करें तो फिजन इंग्लिश वाले शब्द को हिंदी में लिख दिया, इसका मतलब होता है विखंडन। विखंडन जो होता है वो भी एक प्रकार का क्या होता है, रिप्रोडक्शन होता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में आपको पढ़ाया हूँ, वहीं पे मैंने बताया था। तो ये भी एक रिप्रोडक्शन है, इसका मतलब ये भी न्यू सेल्स जनरेट करेगा। अब बचा कौन, बचता है गैमेट्स। गैमेट्स की अगर बात करें तो गैमेट्स क्या होता है, रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करने वाली सेल, यानी कि जिनको हम सेक्सुअल सेल कह सकते हैं, उन्हीं को क्या कहा जाता है, गैमेट्स कहा जाता है। यानी कि जो रिप्रोडक्शन रिएक्शन में पार्टिसिपेट करने वाली कोशिकाएं होती हैं उनको हम क्या कहते हैं, उन्हीं को गैमेट्स कहते हैं। तो गैमेट्स जो होते हैं ये एक प्रकार की रिप्रोडक्टिव सेल होती हैं, या इसको सेक्सुअल सेल भी कह सकते हैं, इसमें कोई अलग बात नहीं है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखो, तो यहाँ पे अगर देखें लिखा है जल का जो संबंध समुद्र से है वही जीन का संबंध निम्नलिखित में से किससे है। जल का जो संबंध समुद्र से है वही जीन का संबंध किससे होगा। लिखा अमीनो एसिड से होगा, प्रोटीन से होगा, या पॉली फाइटोकेमिकल से होगा। सभी लोग इसका आंसर बताइए। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा बालक, सभी लोग बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। लिखा जल का संबंध समुद्र से है, उसी प्रकार से जीन का संबंध किससे है। Which of the following is associated with gene as same manner water is related to this the sea. यानी कि जिस प्रकार से जल संबंधित है समुद्र से, उस प्रकार से जीन किससे संबंधित होगा, तो जीन संबंधित होगा क्रोमोसोम से। किससे संबंधित होगा, क्रोमोसोम से। अगला क्वेश्चन है, लिखा शर्करा, यहाँ पे शर्करा होना चाहिए। शर्कराओं में से सबसे मीठी शर्करा कौन सी है। पढ़ा हुआ क्वेश्चन है, कोई इसमें अलग क्वेश्चन नहीं है, सब पढ़ा हुआ आप लोगों का, एक एक चीज पढ़ा दिया हूँ। अब तो लगता है जब पढ़ाता हूँ कि सब कुछ तो बता चुका हूँ, अब मैं आपको क्या बता दूँ। तो बताइए यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब बाबू क्या होगा, तो इसके सही जवाब की, अच्छा जरा आप लोग ये बताइए कितने लोग ऐसे हैं जिनका एक तारीख को पेपर है। एक तारीख वाले सबसे पहले बताएं कि कितने लोग ऐसे हैं जिनका एक तारीख को पेपर है, जरा बताइए फटाफट। बहुत अच्छे, चलिए आंसर तो मैं ले लूँगा, पहले ये जो पूछा वो बताइए।
सात को। सबसे पहली जंग में तुम ही लोग जा रहे हो, हैं? अपने बारे में बताएं। हमने कहा था हम तभी बताएंगे जब क्या इसका राज तभी खुलेगा जिस दिन 500 लाइव होगा। 500 लाइव होगा तभी मैं राज खोलूंगा। तो ये आप लोग भी इसमें सपोर्ट कीजिए, जिस दिन हो जाएगा उसी दिन मैं बता दूंगा। तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या है, तो इसका सही जवाब की अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा, इसका सही जवाब है फ्रक्टोज। फ्रक्टोज की अगर बात करें तो ध्यान दीजिए बालक, बहुत अच्छे, कोई बात नहीं। तो फ्रक्टोज की अगर बात करें तो फ्रक्टोज जो होता है ये एक प्रकार का नेचुरल सबसे मीठा शर्करा होता है। अगर आपसे क्वेश्चन किया जाए सबसे मीठी सिंथेटिक शर्करा कौन सी है, तो सबसे मीठी सिंथेटिक शर्करा की जब बात करते हैं तो सबसे मीठी सिंथेटिक शर्करा कौन सी होती, तो इसका आंसर क्या होगा। सबसे मीठी सिंथेटिक शर्करा की अगर बात करें तो सबसे मीठी सिंथेटिक शर्करा होती सैकेरिन। क्या होती है? सैकेरिन होती। सैकेरिन की अगर बात करें तो ये सबसे मीठी सिंथेटिक शर्करा होती। अगला क्वेश्चन है एस्प्रिन होता है, एस्प्रिन क्या होता है? अब ये क्वेश्चन आप बताने के लिए आपको जब मैंने स्केलेटन सिस्टम पढ़ाया था, याद है स्केलेटन सिस्टम जब मैंने पढ़ाया था आप लोगों को, यानी कि जब आप लोगों को कंकाल तंत्र के बारे में पढ़ाया था तब मैं इसके बारे में चर्चा किया था, वहीं पे पढ़ाया था। तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा, सब लोग बताइए फटाफट। यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है एस्प्रिन है, एस्प्रिन क्या है? एंटीबायोटिक है, एंटीपायरेटिक्स है, या सेडेटिव है, या नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं है। यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर जो सही होगा वो सही होगा नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं है। एस्प्रिन होती क्या है, क्या बताया था मैंने बच्चा? हमने बताया था कि ये एक प्रकार का एनाल्जेसिक्स होता है। एनाल्जेसिक्स का मतलब क्या है, तो एनाल्जेसिक्स को हिंदी में हम लोग कहते हैं दर्दनाशी दवा होती है। क्या होती है? दर्दनाशी। तो ये एक प्रकार का दर्दनाशी होता है, दर्द को दूर करने की दवा होती है एनाल्जेसिक्स। तो यहाँ पे अगर देखें तो आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन क्या है बालक? लिखा है मधुमक्खी, मधुमक्खी कॉलोनी के सदस्य के एक दूसरे को किस प्रकार पहचानते हैं? How do the member of honey bee hi honey bee hive the recognise each other, यानी कि ये कैसे पहचानते हैं?
कैसे पहचानते हैं कि हनी जो है वो हमारी कॉलोनी की, सबकी कॉलोनी के हिसाब से भाई अलग अलग कॉलोनी में अलग अलग रहती हैं मधुमक्खियाँ, तो कैसे पहचानते हैं बताओ बालक आंसर। तो बाई डांसिंग, नाच कर पता चले। मान लो किसी को पहचान में नहीं आया कॉलोनी वाला, तो कहा भाई तुम कहाँ से बहन जी आई, तो वो तुरंत कहती हम तो इसी कॉलोनी में रहते, कहा कभी देखा नहीं। तो देखा नहीं तो उस डांस करना शुरू कर देती है और ये समझ जाती कि चलो हमारी कॉलोनी की ही ये सदस्य हैं। समझे? अगला क्वेश्चन क्या है, लिखा बर्फ, बर्फ जमी, बर्फ जमी झील, बर्फ जमी झील के अंदर मछलियाँ जीवित रहती हैं। बर्फ से जमी झील जो होती है उसके अंदर मछलियाँ जीवित रहती हैं, ऐसा कब होगा? बताओ सभी लोग आंसर। बर्फ से जमी झील हो और उसमें मछलियाँ जीवित रहें तो ऐसा कब होगा जब मछलियाँ जीवित रहेंगी? सभी लोग इसका आंसर फटाफट बताने को। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन है fishes are cold blooded organism, fishes is hibernate in ice, निष्क्रिय हो जाती है सतह, water does not freeze at the bottom of the lake. तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? गलत। यहाँ पे इसका सही जवाब होगा water does not freeze at the bottom of the lake. यानी कि जब क्या कहते हैं पानी क्या होता है, पानी की अगर बात करें तो जब जमता है और ऐस, इस प्रकार से जमे कि ऊपर बर्फ़ की लेयर बन जाए लेकिन नीचे पानी ही भरा हो, वहीं पे मछलियाँ सरवाइव कर सकती हैं। ये कंडीशन चार डिग्री सेल्सियस की होती। हमने आप लोगों को बताया है कि मान लो ये तुम्हारा कटोरा है, अब कटोरे में तुमने क्या किया, कटोरे की अगर बात करें तो कटोरे में तुम सोचे चलो पानी भर के लगा देते हैं। अब कटोरे में जब पानी भरा, पानी भर के कटोरे में क्या किया, लगा दिया। जब कटोरे में पानी भर के लगा दिया तो देखा कि ऊपर जो है वो बर्फ़ की क्या जम गई है, परत जम गई। ऊपर एक बर्फ़ की क्या जम गई, परत जम गई, लेकिन नीचे पानी ही भरा है। तो नीचे पानी भरा, ऊपर बर्फ़ की परत जम गई, ये कंडीशन होती तभी यहाँ पे कोई जिंदा रह सकता, अदरवाइज जिंदा रहना संभव नहीं है। समझ में आई बात? तो यहाँ पे अब ऐसी सिचुएशन जब होती है तो ऐसी सिचुएशन में मछलियाँ क्या रहती हैं बच्चा, जिंदा रहती हैं। अब ऐसी सिचुएशन में मछलियाँ क्या रहती हैं बेटा, जिंदा रहती हैं। तो ये जो कंडीशन होती है, ये कंडीशन ही क्या है, ये कंडीशन है चार डिग्री सेल्सियस की। जब मैंने बताया था, अब जैसे एक एग्जाम्पल प्रैक्टिकली बताते हैं। अगर आपको चेक करना हो तो कटोरे में पानी लो, कटोरे में पानी को भरो, भरने के बाद उसको फ्रिज में लगा दो, लगाने के बाद दो तीन दिन के लिए भूल जाओ, भूल जाओगे फिर क्या होगा, दो तीन दिन बाद जब निकालोगे तो यही सेम कंडीशन दिखेगी, क्योंकि फ्रिज का टेम्परेचर चार डिग्री सेल्सियस होता है, वहाँ ऐसा ही होगा। समझ में आई बात? बोलो मेरे लाल। अब ये देखो मछली तड़प नहीं रही है, मछली चिल्ला रही है, दौड़ रही है, खेल रही है मछली। तो अगर यहीं पे अभी जीरो डिग्री सेल्सियस कर दो तो इनका तो क्या कहते हैं खून पसीना सब बर्फ हो जाएगा, इनका तुरंत डेड हो जाएगा, सेकंड भी नहीं लगेंगे, जम के ख़त्म काम। तो यहाँ पे अगर देखें तो सारा खेल टेम्परेचर का दिख रहा, क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है भारतीय किसान टर्मिनेटर बीज प्रौद्योगिकी के प्रवेश के से असंतुष्ट हैं क्योंकि इस प्रौद्योगिकी से उत्पादन उत्पादित बीजों की संभावना होती है। सभी लोग बताइए क्यों ऐसा स, मतलब क्या कहते हैं असंतुष्ट हैं। अब यहाँ पे एक शब्द यूज किया गया, इस शब्द का मतलब होता है टर्मिनेटेड बीज। इस शब्द का मतलब क्या, अगर इस शब्द का मतलब आपको समझ में आ जाए तो आप समझ लो पूरा पोस्टमार्टम कर दिए, क्वेश्चन का आंसर भी ढूंढ लिए। देखो बताते हैं। अब सबसे पहले इसमें टर्मिनेटर शब्द एक होता ही होता है। अगर टर्मिनेट शब्द की बात करें तो टर्मिनेट से ही बना है टर्मिनेटेड। जैसे होता क्या, मान लो आप हो किसी कंपनी के साथ काम करते हो, कंपनी ने कहा कि आपको टर्मिनेट कर दिया है, यानी कि कंपनी से निकाल दिया। तो जब आप कंपनी में थे तो कंपनी में आपका एक अधिकार था, आपके कुछ डिसीजन के अधिकार होंगे, आपके बहुत सारे राइट होते हैं, कंपनी आपको राइट देती है। जब आपको टर्मिनेट करती तो आप अपने राइट को क्या करते हो, खो देते हो। यानी कि जिसका जो काम, जो आपके राइट थे, जो आपका काम था, आपने उसकी क्षमता को क्या किया, खो दिया। अब यहाँ पे लिख के आ रहा है कि टर्मिनेटर बीज। अब बीज की अगर बात करें तो बीज होते क्या हैं, बीज के पास क्षमता क्या होती है, बीज के पास क्षमता ये होती है कि ये नए पौधे को जन्म दे सकता है। यही तो क्षमता होती कि इस बीज में क्षमता क्या है। एक बीज की अगर बात करें तो उसकी क्षमता क्या है, वो नए पौधे को जन्म दे सकता है। अभी हम तुमसे पूछें तुम्हारी क्षमता क्या है, तो तुम कहोगे कि सर हमें क्या कहते हैं, हम परीक्षा दे सकते हैं। ठीक, अभी मान लो कोई ऐसा ऐसा दिक्कत हो कि आपका ब्रेन पूरा टर्मिनेट हो जाए, यानी कि सब कुछ भूल जाओ, तो क्या हुआ, आप अपनी उस शक्ति को खो दोगे। तो टर्मिनेटेड बीज बीज कह रहा है, तो टर्मिनेटेड बीज का मतलब होता है कि ये पौधा को जन्म देने की क्षमता को खो देता है, उसी को टर्मिनेटेड बीज कहता है। अब अगर पौधे कोई ऐसा बीज है जिसको हम पता चले खेत में ले जाके बो तो दिए, लेकिन उससे पौधा कोई नहीं उगेगा क्योंकि वो टर्मिनेटेड बीज है, तो पौधा नहीं उगेगा तो क्या उस बीज से कोई किसान संतुष्ट होगा, असंतुष्ट होगा। तो कुल मिला के अगर हम देखें तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा, तो यहाँ पे अगर सही जवाब की अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? सही जवाब होगा गिव राइज द सेक्सुअली, नहीं ये नहीं होगा। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब क्या होगा? Form the high yielding plants despite the high quality, नहीं ये भी नहीं होगा। ये कहाँ गया क्वेश्चन का आंसर? तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका, हाँ यही सही होगा। क्या होगा? ये सी ऑप्शन ही क्या होगा? सही होगा। यानी कि जब ये कोई भी जन्म देने की क्षमता खो देता है तो उसी के लिए हम कहते हैं वो बांझ हो गया। क्या हो गया है? बांझ हो गया। तो बीज भी एक प्रकार से बांझ हो जाता है। क्लियर हो गया? अब समझ में आ गया टर्मिनेटेड बीज का मतलब क्या है। आज से कभी भूलोगे तो नहीं, बोलो मेरे लाल, आज से कभी भूलोगे तो नहीं टर्मिनेटेड बीज का मतलब क्या होता है या टर्मिनेटेड सीड क्या होता है, बोलो। क्लियर? डी, डी नहीं होगा, ओ सेठ, हाँ डी ही होगा, हे भगवान। तो यहाँ पे अगर देखें तो ये डी आंसर ही होगा। बड़ा कंफ्यूजन है ये, बहुत माइन्यूट सा डिफरेंट, डी होगा, माफ़ी चाहते हैं। लेकिन टर्मिनेटेड बीज का मतलब तो नहीं भूलोगे, ये बताओ टर्मिनेटेड बीज का मतलब यही होता है। इसमें नीचे लिखा लिखा बीज बनाने में असमर्थ होते हैं, पौधे उगने की क्षमता को, को क्या करते हैं? खो देते हैं। पौधे उगने की उगाने की क्षमता को क्या करते हैं? खो देते हैं। ठीक, तो यहाँ पे अगर बात करें लैंगिक रूप से नहीं होता, बीज में लैंगिक जनन नहीं होता। अगला क्वेश्चन है वाडा, वाडा का संबंध किससे है? बताओ सभी लोग, वाडा का संबंध किससे है? डी सही था, हाँ डी ही सही होगा। वाडा के संबंध की अगर बात करें तो वाडा, वाडा की अगर बात करें तो वाडा क्या है? सब लोग आंसर बताओ बालक, जोर लगा के आंसर बताओ मेरे लाल। तो वाडा की अगर बात करें तो वाडा क्या है? तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका वाडा का फुल फॉर्म जान लो, सब कुछ खेल खत्म। वाडा का फुल फॉर्म होता है world anti anti doping agency. अब देखो यहीं से आप लोगों को आंसर मिल गया होगा, इसीलिए ये खेल कर गया क्वेश्चन में। क्वेश्चन में खेल क्या कर गया, पूरा नाम लिखा ही नहीं। तो ये किससे संबंधित होगा? डोपिंग टेस्ट से। खिलाड़ी जो होते थे वो ऐसी दवाएं लेते थे जिससे उनकी ऊर्जा बढ़ी रहे, जिससे उनकी ताकत बढ़ी रहे। तो क्या होता, उसी के लिए ये संस्था बनाई गई थी और ये क्या करती, डोपिंग टेस्ट कराती है। क्या कराती है? डोपिंग टेस्ट कराती है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखो बालक, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। लिखा, मृत मछली से निकलने वाली दुर्गंध किन यौगिकों के कारण होती है? मृत मछली जो होती है उससे निकलने वाली दुर्गंध कौन से यौगिक के कारण होती है? यानी कि जो मरी हुई मछलियां होती हैं उनसे कौन से यौगिक के कारण गंध निकलती है? बताइए सभी लोग आंसर। बहुत अच्छे। तो यहाँ पे इसका सही जवाब जो होगा वो क्या होगा? आज देख के हो सकता तुम लोगों को चक्कर आ जाए कि ऐसा भी हो सकता है, ऐसा ही होता है। यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब है क्या? अमीनो कंपाउंड।
जो मछली जितना ज़्यादा गंध करे, जितना ज़्यादा मछली में गंध आए, उतना ज़्यादा उसमें बच्चा क्या होता है, प्रोटीन होता है। जितना ज़्यादा गंध आते है मछली में उतना ज़्यादा प्रोटीन होता है। यानी कि मार्केट में अगर मछली खरीदने जाते हो तो सबसे ज़्यादा गंध करने वाली मछली लेकर आओ, पता चले तुम भी ना खा पाओ, प्रोटीन के चक्कर में खा ही ना पाओ। लेकिन अब ये भी नहीं है कि पता चले आठ दिन से उनकी बॉडी डिकम्पोज हो रही, सड़ने लगी मछलियाँ, सड़ने के कारण गंध आ रही, तो वो तुम मछलियाँ उठा लो प्रोटीन के चक्कर में, जिससे फूड पॉइजनिंग हो गए, तुम्हारे जीवन पे खतरा आ जाए। तो ये पहचान भी होनी चाहिए अमीनो एसिड के गंध की। समझ में आई बात? अगला क्वेश्चन देखो बालक क्या है, लिखा बायोटेक्नोलॉजी पार्क अवस्थित है। बायोटेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पड़ता है बच्चा? बहुत अच्छे। बायोटेक्नोलॉजी पार्क की अगर बात करें तो बायोटेक्नोलॉजी पार्क कहाँ स्थित है, सब लोग आंसर बताइए। नहीं, गुड परफॉर्मेंस। तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब की अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब होगा बच्चा क्या, नवाब ऑफ द सिटी, नवाबों का शहर यानी कि लखनऊ। लखनऊ की अगर बात करें तो लखनऊ में ही पड़ता है क्या, लखनऊ में ही पड़ता बायोटेक्नोलॉजी पार्क। समझ में आई बात? सर इंग्लिश का भी क्लास चल रहा है, अभी इंग्लिश का भी क्लास चल रहा, तो क्या मतलब है, चलने दो, तुम लोग साइंस पढ़ो। अगला क्वेश्चन ध्यान, ध्यान दो बालक, लिखा भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ स्थित है? सब लोग आंसर बताइए। भारतीय दलहन शोध संस्थान, तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? भारतीय दलहन शोध संस्थान की अगर बात करें तो ये ये कहाँ स्थित है? तो इसकी अगर बात करें तो इसका आंसर होगा कानपुर। कहाँ स्थित है? कानपुर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी कहाँ पड़ती है? बताइए इसका आंसर क्या होगा। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी कहाँ पड़ती है, इसका आंसर बताओ बालक। सर फिजिक्स का न्यूमेरिकल भी आइएगा, ले आएंगे देवी जी, ले आए देवता जी ले आएंगे, माफ़ी चाहते हैं, वो भी करा देंगे, तुम लोग परेशान ना हो, वैसे कराया हूँ। तो यहाँ पे अगर दे, देखें तो इसका सही जवाब बेटा क्या होगा? तो इसका सही जवाब क्या है? तो इसका सही जवाब है हैदराबाद। कहाँ पड़ता है? हैदराबाद पड़ता है। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी जो है ये कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ स्थित है बालक? हैदराबाद में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, लिखा रेड रिबन एक्सप्रेस। सबसे पहले अब इस शब्द का मतलब पता होना चाहिए, तभी आप पहचान पाओगे। रेड रिबन एक्सप्रेस ऑप्शन भी ऐसा जो आपकी रेंज से बाहर है। रेड रिबन एक्सप्रेस होता क्या है, इस शब्द का मतलब क्या होता है? इसका मतलब है ऐसे जीव, ऐसे जीव जो, जो रात को, रात में उजाला करते हों, ऐसे जीव जो रात में उजाला करते हों। जिंदगी में उजाला हो या ना हो, लेकिन रात में उजाला जरूर करेंगे, उजाला करते हों, उन्हीं को रेड रिबन एक्सप्रेस कहते हैं। जैसे क्या कहते हैं एग्जाम्पल के तौर पे जुगनू, जुगनू जानते हो, रात में जलता है बच्चा, रात में जलता है। तो जो जुगनू होता है यानी कि जो रात्रिचर जीव, रात में जीव उजाला करते हैं, जो जलते हैं बल्ब की तरह, लुमिनस इफेक्ट जिनमें वो देखा जाता है, उन्हीं को रेड रिबन एक्सप्रेस कहते हैं। क्या कहते हैं? रेड रिबन एक्सप्रेस। जब चलते हैं वो तो क्या होता है, जलते हुए चलते हैं, उसी को रेड रिबन एक्सप्रेस कहा जाता है। इसके लिए अगर देखें तो ये क्या होता है, ये बायोलुमिनेसेंस, बायोलुमिनेंस लुमिनेसेंस होता है। क्या होता है? बायोलुमिनेसेंस। अब यहाँ पे एक चीज देखिएगा, यहाँ पे अगर देखोगे तो यहाँ पे L U M I N lumin शब्द लिखा है। ल्यूमिन से ल्यूमिनस बनता है। ल्यूमिनस का मतलब होता है प्रदीप्त, प्रदीप्त का मतलब होता है जिनके पास अपनी मतलब अपनी ऊर्जा हो, जो अपने प्रकाश से प्रकाशित होते हों, उन्हीं को कहा जाता प्रदीप। तो यहाँ पे यहीं से इसका बीच से आंसर आप पकड़ सकते थे। तो इसका आंसर बच्चा क्या होगा? बी ऑप्शन सही होगा। क्लियर है सब लोग? बोलो मेरे लाल। अगला क्वेश्चन क्या है? लिखा विश्व में, विश्व से चेचक का उन्मूलन कब घोषित किया गया? विश्व से चेचक का उन्मूलन कब घोषित किया गया? सभी लोग इसका आंसर बताने को बालक लोग। विश्व से चेचक का उन्मूलन कब घोषित किया गया? सभी लोग आंसर बताओ मेरे लाल बाल पाल। तो विश्व से चेचक के उन्मूलन की अगर बात करें तो इसका आंसर क्या होगा? 1980 का जो दशक था उसी समय पूरे विश्व से चेचक उन्मूलित हो गया था, यानी कि पूरे विश्व से चेचक क्या हो गया था? खत्म हो गया था। तो 1980 के दशक में। सर क्लास का टाइम चेंज करिए, क्या हो गया इस टाइम में, क्या दिक्कत है? अगला क्वेश्चन है, लिखा चंद्रयान टू मिशन में निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्षेपण वाहन प्रयोग किया गया था? चंद्रयान टू मिशन में निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्षेपण वाहन प्रयोग किया गया था? सभी लोग आंसर बताइए फटाफट। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? P S L V C forty five, G S L V F two, P S L V C two, G S L V M K third. तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? ना बालक, चंद्रयान टू जो गया था, पहली चीज पी एस एल वी हो ही नहीं सकता। पी एस एल वी की अगर बात करें तो पी एस एल वी से रोहिणी सीरीज के जाते थे उपग्रह, रोहिणी सीरीज के।
जी सैट सीरीज के, जी सैट के सीरीज के, ये जो सीरीज थी ये जाती थी पीएसएलवी से, जीएसएलवी से। ये इसकी अगर बात करें तो इसका आंसर होगा डी। जीएसएलवी एम के थर्ड से भेजा गया था, सबसे पावरफुल रॉकेट होता है। जीएसएलवी की अगर बात करें तो इसमें बच्चा जो इंजन का यूज होता है वो क्रायोजेनिक इंजन होता है। जिस टेक्नोलॉजी पे काम करता है वो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी होती है। इसमें जो फ्यूल होता है इसमें हाइड्रोजन होता है और इसमें ऑक्सीजन होता है। ऑक्सी ये सब बहुत कम टेम्परेचर होता है, यानी कि बहुत कम ताप, उनका ताप कम करके इसको भरा जाता है। क्रायोजेनिक इंजन कौन से सिद्धांत पे काम करता है तो ये भी जान लो, ये थर्मल प्रिंसिपल यानी कि तापमापी सिद्धांत पे क्या करता है, काम करता है। तो क्रायोजेनिक इंजन की अगर बात करें तो ये बच्चा तापमापी सिद्धांत पे काम करता है। अगला क्वेश्चन है, लिखा भारत द्वारा हाल ही में प्रक्षेपित किए गए अंतरिक्ष यान चंद्रयान टू के एक भाग लैंडर का नाम क्या था? सब लोग बताओ आंसर। लैंडर जो गया था उसका नाम क्या दिया गया था चंद्रयान टू का? तो यहाँ पे अगर देखें तो उसका नाम बालक क्या था? सब लोग बता दो आंसर। बहुत अच्छा सर, हमको पूरा चीज़ का फुल फॉर्म बता दीजिए, सब लिखा हुआ है कि, किसका पूरा चीज़ का फुल फॉर्म बता दें। हैं? रोवर नहीं, ये विक्रम था, लैंडर का नाम विक्रम था, इस बार भी विक्रम ही गया। अगला क्वेश्चन है, इसरो का फुल फॉर्म क्या होता है? फुल फॉर्म ऑफ इसरो बताओ आंसर। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बाबू क्या होगा, सभी लोग आंसर बताने को। इसरो के फुल फॉर्म की अगर बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है Indian Space Research Organisation. Indian Space Research Organisation is the correct answer. निम्नलिखित में से कौन सा उपग्रह शैक्षणिक संस्थान उपग्रह है? तो निम्नलिखित में से कौन सा उपग्रह शैक्षणिक संस्थान उपग्रह है? सभी लोग इसका आंसर बताइएगा। शैक्षणिक संस्थान उपग्रह है, सब लोग बताओ बालक। तो यहाँ पे अगर देखें, बहुत अच्छे। हाँ सर मुझे समझ नहीं आ रहा है, आप साइंस पढ़ा रहे हैं या जीके? मेरे लाल तो समझाएं कैसे, बता दो हमें जरा। एक एक चीज़ का पोस्टमार्टम कर देते हैं। एक कहावत सुना है, कहते हैं चिड़िया की जान जाती लेकिन खाने वाले को स्वाद नहीं मिलता है। अब ये उसके जबान की दिक्कत है, समझ रहे हो बालक, ये तुम्हारे टेस्ट में दिक्कत है, इसके लिए तुम्हें डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? बहुत अच्छे, स्पीड कम हो तो क्या कहते हैं दिक्कत, स्पीड ज़्यादा हो तो दिक्कत। तो इसका नाम है सत्यभामा सेट। क्या नाम है बच्चा? सत्यभामा सेट नाम है। क्लियर हो गया? बोलो मेरे लाल। अगला क्वेश्चन देखो, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक किसको माना जाता है? ये बच्चा जो जीके बता रहे हैं उनके लिए ये बात है, ये स्पेस टेक्नोलॉजी का क्वेश्चन है। किसका क्वेश्चन चल रहा है? स्पेस टेक्नोलॉजी का क्वेश्चन चल रहा है। बताओ आंसर, इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसकी अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसके सही जवाब की अगर बात करें तो इसका सही जवाब है डॉक्टर विक्रम साराभाई। क्या है? डॉक्टर विक्रम साराभाई। अगला क्वेश्चन है, खमीर एक उदाहरण है। खमीर किसका उदाहरण है? आज ही पढ़ाया हूं, बताइए। तो यहाँ पे अगर बात करें तो खमीर किसका उदाहरण है? आज ही मैंने पेड बैच में इसके बारे में पढ़ाया। तो खमीर क्या होते हैं? जो पेड़ वाले हैं गलत बता रहे हैं उनको मन होता उड़ा दूं मैं। ध्यान दो, मैं क्या बताया था? फंगस होता है। ये क्या लिखा है? ईस्ट। हमने बताया था बच्चा, ईस्ट जो होता है इसी को खमीर कहते हैं हिंदी में। हिंदी में भी ईस्ट लिखा जाता है। और ये कौन सी रिएक्शन में भाग लेता है? तो ये किण्वन क्रिया में भाग लेता है। कौन सी क्रिया में? किण्वन क्रिया में। और क्या बताया था? और बताया था कि हमारी आंत में भी पाया जाता है, इसलिए हम सब लोग इसके कैरियर होते हैं, यानी कि इसके वाहक होते हैं। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखो, लिखा है कौन सा रोग कवक के कारण होता है? Which disease is caused by the fungus. यानी कि कौन सा रोग ऐसा है जो कवक से होने वाला रोग है? सब लोग आंसर बताओ। यहाँ पे अगर बात करें तो एक ही यहाँ पे आंसर इसका हो सकता है, बताइए। वैसे आंसर तो एक ही होता है हर क्वेश्चन में, लेकिन यहाँ क्वेश्चन नजर आ रहा है, बताइए इसका आंसर क्या होगा बालक? बहुत अच्छे। यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर होगा डर्मेटाइटिस। डर्मेटाइटिस यानी कि त्वचा का प्रदाह। जितने त्वचा के रोग होते हैं ज़्यादातर फंगस से ही होते हैं। जैसे दाद हो जाए तो त्वचा में होगा, खुजली हो जाए तो त्वचा में होगा। अब दाद खाज खुजली जो है ये भैया सबको कहाँ नसीब होती है? ये दाद खाज खुजली जो होती है कुछ किस्मत वालों को नसीब होती है। ये क्यों होती है? इसलिए होती है क्योंकि फंगस लग जाता है। फंगस क्यों लगता है? इसलिए लगता है क्योंकि नहाना बंद कर देते हो। क्योंकि हमने बताया है फंगस कहाँ पनपती है, तो फंगस गंदगी में ही पनपती है। जब नहाओ धोगे नहीं तो जाहिर सी बात खबर खबर तो करोगे ही करोगे, खुजली तो होना तय ही है, दांत तो होना तय ही है। देखो इंसान अपने मुंह को जरूर धोता है, नहाए ना नहाए, इसलिए कभी मुंह पे दाद नहीं होता। दाद ऐसी जगह ही होता है जहाँ पसीना सूख नहीं पाता। पसीना तो वैसे भी फंगस को बहुत मीठा लगता है, समझे? जो पसीना तुमको साल्टी लगता है, खाने में नमकीन लगता है टेस्ट में, वो उसको क्या होता है, उसको मीठा लगता है, जो वहीं फंगस खूब पनपता है।
अगला क्वेश्चन देखो बालक, लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा कवक सबसे जहरीला होता है? बहुत खतरनाक क्वेश्चन। कौन सा कवक ऐसा है जो सबसे जहरीला होता है? जरा बताओ आंसर बालक। कौन सा कवक ऐसा है जो सबसे जहरीला होता है? इसका आंसर सब लोग बताइए। तो सबसे जहरीला कवक की अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब बेटा क्या होगा? बहुत अच्छे सर, फेस पे पिंपल क्यों होता है? फेस पे पिंपल का आना इस बात को दर्शाता है कि बच्चा तुम जवान हो गए हो, तुम्हारे शरीर से टेस्टोस्टेरॉन निकलने लगा है, यानी कि तुम अब एक संतान को, एक बच्चे को जन्म देने लायक बन गए हो, यानी कि अब तुम्हारी शादी करा देना अनिवार्य है, इसलिए पिंपल्स आते हैं। पिंपल टेस्टोस्टेरॉन के अधिक सक्रेशन के कारण आते हैं, समझे बालक? अगला क्वेश्चन देखो, तुम लोग ये बताओ, पहली चीज़ तो मुझे ये समझ नहीं आता है, ऐसी ऐसी समस्या लाते हो, कभी-कभी हमको फील होता है मैं टीचर हूँ या कोई बाबा बंगाली हूँ या कोई बाबा बाबा हूँ, हर समस्या का समाधान यही पूछते हो क्लास में, और मैं भी होता हूँ उसको साइंस से जोड़ जाड़ के बता ही देता हूँ आप लोगों को। हालांकि इसमें यही जब मैं सोच लेता हूँ लास्ट में कि साइंस से जोड़ जाड़ के बता देता हूँ तो मुझे थोड़ा अपने आप को खुशी मिल जाती है, क्योंकि लगता है कि मेरा साइंस का एनालिसिस थोड़ा गहरा है, इससे मुझे पता चल जाता, मेरे पे मेरे अंदर का थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ता है। तो यहाँ पे अगर बात करें तो थोड़ा ऐसे क्वेश्चन लेके आया करो, ठीक, जो क्या कहते हैं कि अच्छा लगे। क्या होता है इसी का कोई क्लिप काट के फिर क्या कहता है डाल देता, कहता सर ऐसी बातें कर रहे थे क्लास में। बात क्या है, ऐसी बातें नहीं, ये जेन्युइन फैक्ट है, ये फैक्ट जेन्युइन है, मतलब ये फैक्ट हम इसको सिद्ध भी कर सकते हैं। लेकिन क्या होता है, अधूरी बात काट के क्या होता है चला देते लोग, तो इसमें दिक्कत हो जाती। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा, तो बताइए इसका आंसर क्या होगा, फटाफट बताइए आंसर। तो इसकी अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या है, इसका सही जवाब है एमेनिटा। यहाँ पे एम ए होना चाहिए, यहाँ पे एन होना चाहिए। एमेनिटा, एमेनिटा फैलियाडिस, एमेनिटा फैलियाडिस जो होता है ये एक कवक होता है, बहुत खतरनाक कवक है। ये एक मशरूम की तरह होता है। किसकी तरह? मशरूम की तरह। इसको डेथ कैप कहा जाता है। क्या कहते हैं इसको? डेथ कैप कहते हैं। ये ऐसा कैप है जो इंसान, ये मतलब ऐसा कैप है जो इंसान खा ले तो समझो वो टोपी पहन ही लिया, समझे। ये कैप बहुत खतरनाक है, ये, ये समझ लो काम तमाम कर देता है। खा लिया तो समझो काम खत्म, उसका काम खत्म। मतलब ये इसको डेथ कैप कहा जाता है। तो ऐसे याद रखिए कि अगर इंसान ये खाया तो समझो उसकी टोपी वो लास्ट बार महंगी पड़ गई। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब जो होगा, हाँ ये खाना तो छोड़ दो, इसको लाना ही समझो यमराज को मिसकाल मारने के बराबर है। इसको अगर ला रहे हो तो समझो यमराज को मिसकाल दे रहे हो। अगला क्वेश्चन देखो बालक, लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा नाइट्रोजन के स्थिरीकरण करने वाला जीव नहीं है, यानी कि नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कौन नहीं करता है? बताओ बच्चा सभी लोग फटाफट। तो नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में कौन भाग नहीं लेता है? ये देखो, बहुत अच्छे। नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में अगर बात करें तो कौन भाग नहीं लेता है? तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब की अगर बात करें तो सही जवाब क्या होगा? सब लोग बताओ आंसर फटाफट बालक। यहाँ पे आंसर होगा डी। हमने बताया है चिल्ला चिल्ला के, नॉस्टॉक एनाबीना भाग लेता है, अजेटोबैक्टर भाग लेता है, तो बचा कौन? डी। तो डी ही ऐसा होगा जो इसमें भाग नहीं लेता है। अगला क्वेश्चन क्या है? देखो बालक क्या है, लिखा है कि लिटमस रंजक कहाँ से प्राप्त होता है? लिटमस रंजक की अगर बात करें तो कहाँ से प्राप्त होता है? बताइए यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा। लिटमस रंजक की अगर बात करें तो ये कहाँ से प्राप्त किया जाता है? सभी लोग इसका आंसर बालक बताइए फटाफट। तो यहाँ पे अगर बात करें, बहुत आसान क्वेश्चन है, इसका सही जवाब क्या होगा? बिल्कुल A is right answer, lichen से प्राप्त होता है। किससे प्राप्त होता है बेटा? तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर होगा लाइकेन। क्या आंसर होगा? लाइकेन। तो लाइकेन की अगर बात करें तो लाइकेन इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा एक कवक जो उत्तर पादपों की जड़ों के बीच उपयोगी प्रकार सहचार्य है? तो बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। ऑप्शन है बायोफर्टिलाइजर, ऑप्शन है प्रवाल मूल, ऑप्शन है लाइकेन, ऑप्शन है माइकोराइजा। तो बताओ बेटा इसका सही जवाब क्या होगा। बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस। इसका सही जवाब क्या होगा? तो सब लोग आंसर बताओ। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब है बच्चा माइकोराइजा। यहाँ पे क्वेश्चन देखो जरा समझा देते हैं। क्वेश्चन ये कहना चाहता है कि बहुत कौन से कवक ऐसे हैं जो जड़ों में पाए जाते हैं। तो बहुत से कवक में अगर देखें तो बहुत से पादप ऐसे होते हैं जिनकी जड़ों में बैक्टीरिया के साथ साथ कवक भी होते हैं। कौन से कवक होते हैं? तो कवक के नाम पे माइकोराइजा होता है। क्या होता है? माइकोराइजा होता। जिससे अगर बात करें तो ये भी मदद करते हैं किसमें, यानी कि मिनरल्स के एब्जॉर्ब करने में, फूड के फूड के संश्लेषण में। अगला क्वेश्चन है पशुओं में मास्टाइटिस। पशुओं में मास्टाइटिस किसके कारण होता है? मास्टाइटिस की अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? मास्टाइटिस, मास्टाइटिस, मास्टाइटिस होता है वैसे।
लिखा क्या? मास्टाइटिस होता है, हाँ सही लिखा, हम पढ़ ही गलत रहते हैं। मास्टाइटिस किसके कारण होता है? वायरस एंड वार्म्स के कारण होता है, वार्म्स के कारण होता है, बैक्टीरिया एंड वायरस के कारण होता है, fungi and dry hand milking के कारण होता है। सब लोग इसका आंसर फटाफट बताइए। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब बेटा क्या होगा? सब लोग आंसर बताओ बालक। तो इसका सही जवाब की अगर बात करें तो इसका सही जवाब होगा बैक्टीरिया और वायरस के कारण। किसके कारण होता है? बैक्टीरिया और वायरस के कारण होता है। मास-, मैस्टाइटिस जो रोग है, इस रोग को कॉमन भाषा में जानते हो क्या कहते हैं? कॉमन भाषा में अगर इसको देखें तो इसी रोग का कॉमन नाम जो है वो क्या है? गाय भैंस में ये स्तनधारी जीवों में लगता है, इसी को बोलचाल की भाषा में कहा जाता है थनैला रोग हो गया है। ये स्तन में रोग लगता है। किसमें लगता है? जो थन होता है गाय भैंस का, जिससे दूध निकलता है, उसमें ये बेटा बेसिकली रोग लगता है। इसमें क्या होता है, इससे पशु जब जो होते हैं उनके थन जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं, जिसके कारण उसमें सू-, सूजन आ जाती, बहुत हीट करने लगते हैं, जिसके कारण सूजन आ जाती है। और जब सूजन आती है तो उनसे दूध निकालने पर उनमें दर्द बहुत होता है, दूध निकालने नहीं देते हैं, उसी को थनैला रोग कहते हैं। एक्चुअल नेम मास्टाइटिस होता है। क्लियर है? बोलो मेरे लाल। पता नहीं, अब पता चला। अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटा जीव जो स्वयं के विकास एवं प्रजनन में समर्थ है, यानी कि सबसे छोटा जीव कौन सा है जो स्वयं के विकास और स्वयं के प्रजनन में क्या होता है, समर्थ होता है? बताओ आंसर बच्चा। तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? सब लोग आंसर बताइए बालक। सर तो इसकी अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा यही होगा, क्योंकि हाँ यही सबसे छोटा जीव, सबसे छोटा जीव एक कोशिका से बना होता है, उसका नाम माइकोप्लाज्मा। पूरा इसका नाम क्या होता है जरा ध्यान दो। इसका पूरे नाम की अगर बात करें तो जरा इसका पूरा नाम देखो, पूरा नाम अभी अधूरा है। इसका पूरा नाम है माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकमा। क्या नाम है? पूरा नाम है माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकमा। तो माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकमा जो होता है ये सबसे छोटा जीव है जो स्वयं के विकास और स्वयं के प्रजनन के लिए क्या होता है, संबंधित मतलब सक्षम होता है। क्लियर है? सोचो ये सबसे छोटा जीव है, इसका नाम कितना बड़ा है। ठीक, अगला क्वेश्चन देखो बालक, लिखा है कि साल्क टीका निम्नलिखित में से किससे, किस व्याधि से संबंधित है, यानी कि Salk vaccine is associated with which one of the following disease. कौन सी डिजीज से साल्क वैक्सीन जुड़ी है?
ये देखो, मेरे यहाँ लाइट कट चुका है, बहुत गर्मी लग रहा है। लाइट कट चुका, बहुत गर्मी लग रहा, तो ये क्यों कॉपी पेस्ट कर रहे हो कमेंट भैया मेरे लाल? अब क्या बता दें, घर से बाहर निकल जाओ, सड़क पे लौटने लगो, वहाँ तो कुछ हवा चल रही होगी, बताइए। तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका आंसर बालक क्या होगा? तो इसका <laughs> आंसर क्या होगा? तो इसके आंसर की अगर बात करें तो पोलियो। जॉन साल्क साहब जो थे, जॉन साल्क का नाम सुना है? जॉन साल्क की अगर बात करें, जॉन साल्क ने ही पोलियो का टीका बनाया था, इसीलिए साल्क वैक्सीन भी कहा जाता पोलियो की। अगला क्वेश्चन बालक क्या है? लिखा है जापानी इंसेफ्लाइटिस का कारक होता है। सभी लोग बताओ बालक, जापानी इंसेफ्लाइटिस जो होता है इसके पीछे का कारण क्या होता है? सब लोग आंसर बताने को। जापानी इंसेफ्लाइटिस के पीछे का कारण क्या है? बैक्टीरिया है, वायरस है, पैरासाइट प्रोटोजोअन है या फंगस है? तो जापानी इंसेफ्लाइटिस की अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा वायरस। ये एक वायरल डिजीज है बेटा। कौन से डिजीज है? वायरल डिजीज है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखो, लिखा है पैथोजन जो सामान्य रूप से जुकाम के लिए उत्तरदायी हैं, फैलता है। पैथोजन्स जो होते हैं उनको क्या कहा जाता है? जुकाम किससे फैलता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है बालक। तो जुकाम की अगर बात करें तो जुकाम किससे फैलता है, सब लोग आंसर बताओ। ऑप्शन है आर्थोमिक्सो, ऑप्शन है रीनो वायरस, ऑप्शन है ल्यूकेमिया वायरस, ऑप्शन है पोलियो वायरस। तो यहाँ पे अगर बात करें तो पैथोजन जो सामान्य जुकाम के लिए उत्तरदायी है वो फैलता है, किससे फैलता है? तो इसकी अगर बात करें तो इसका आंसर होगा रीनो वायरस। क्या आंसर होगा? रीनो वायरस। रीनो वायरस जो होता है उसी के कारण क्या होता है? सामान्य जुकाम फैलता है। अगला क्वेश्चन क्या है? सीमा की दुनिया। देवी जी ये तुम लोग कॉपी पेस्ट कमेंट करके क्यों परेशान करते हो? एक ही कमेंट, अभी तक लाइट नहीं आ रही थी वो कमेंट भरे दे रहे थे, अब क्या कहते हैं सीमा की दुनिया कमेंट भरे दे रहे हैं कि हमारा क्या कहते हैं हम पास कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। बातों से देवी जी नहीं होगा, ना कमेंट करने से होगा। कर्म करें फल जरूर मिलेगा, ये भी गारंटी है, ठीक। हाँ, क्योंकि मैं झूठी दिलासा दे नहीं सकता हूँ, झूठी तसल्ली दे नहीं सकता हूँ कि मीठी मीठी बातें हम कर दें, ठीक, ये नहीं होता है। तो कर्म पे ध्यान दो। जितना आप क्या कहते हैं कमेंट उल्टे सीधे करते हो, उसमें अगर क्वेश्चन बताया करो तो क्वेश्चन से आपको कुछ फ़ायदा मिलेगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन क्या है सभी लोग बताओ बालक। यहाँ पे अगर देखें लिखा पोलियो का वायरस शरीर में प्रवेश करता है, बताओ भैया किससे प्रवेश करता है? तो पोलियो के वायरस की अगर बात करें बच्चा, तो पोलियो का वायरस शरीर में किसके द्वारा प्रवेश कर जाता है? तो पोलियो का वायरस शरीर में किसके द्वारा प्रवेश करता है? सब लोग आंसर बताने को बालक। पोलियो का वायरस शरीर में किसके द्वारा प्रवेश करता है? तो यहाँ पे अगर बात करें तो सही जवाब क्या होगा, बोलो मेरे लाल। तो यहाँ पे देखो लिखा है बिटिंग मास्कीटो, मास्कीटो के काटने से होगा, गलत, गलत जवाब, इससे नहीं होता। कंटेनमेटेड फूड एंड वाटर, बिल्कुल यही सही जवाब, यानी कि दूषित जल दूषित भोजन अगर करते हो तो वायरस चला जाएगा। अगला क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में एटीपी के कितने अणु ग्लूकोज के प्रत्येक अणु के संश्लेषण में शामिल होते हैं? तो बताओ बच्चा इसका सही जवाब क्या होगा? एटीपी के कितने अणु ऐसे होते हैं जो ग्लूकोज के प्रत्येक अणु में शामिल होते हैं? इसका आंसर क्या होगा बताओ सभी लोग, आंसर क्या होगा? बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे अगर बात करें तो प्रकाश संश्लेषण होता है, तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? बहुत अच्छे, गुड परफॉर्मेंस। तो इसका सही जवाब जो होगा वो क्या होगा? 18। क्या आंसर होगा? 18। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे अवशोषित करते हैं, किसको अवशोषित करते हैं? जब फोटोसिंथेसिस होगा, प्रकाश संश्लेषण होगा, तो प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे अवशोषित करते हैं, किसको अवशोषित करते हैं? ऑक्सीजन को, नाइट्रोजन को, कार्बन मोनोऑक्साइड को, कार्बन डाइऑक्साइड को। बताइए यहाँ पे आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब की अगर बात करें तो इसका सही जवाब है कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करते हैं? एब्जॉर्ब करते हैं और उसी के दौरान फोटोसिंथेसिस कंडक्ट होता है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में प्रयुक्त सौर ऊर्जा का रूपांतरण किसमें होता है? यानी कि सौर ऊर्जा जो है वो किसमें बदल जाती है? बताओ बेटा, बताओ। बहुत अच्छे। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर बालक क्या होगा, सब लोग बताइए। तो इसके सही जवाब की अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? यहाँ पे अगर देखें तो इसका करेक्ट आंसर की अगर बात करें तो केमिकल एनर्जी। याद करो बच्चा, हमने आप लोगों को आज ही पढ़ाया है क्लोरेला में क्या बताया था? ये बताया था कि ये क्या करते हैं, जो शैवाल होते हैं वो सोलर एनर्जी को, सौर ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट करते हैं? तो सोलर एनर्जी को किसमें कन्वर्ट करते हैं? केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, बताया था।
सोलर एनर्जी को किसमें कन्वर्ट करते हैं? केमिकल एनर्जी में। क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन लिखा है ग्लूकोज का सूत्र है। What is formula of glucose? Glucose का सूत्र क्या होता है बताओ सभी लोग। बहुत आसान क्वेश्चन आ गया ये तो। ग्लूकोज का फार्मूला क्या होता है सब लोग बताइए फटाफट। तो ग्लूकोज के फार्मूले की अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब होगा C six H twelve O six, C six H twelve O six. अगला क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है। सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है, कहाँ बदलती है? बताओ आंसर इसका सही जवाब। सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है, कहाँ बदलती है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही जवाब क्या होगा? गुड परफॉर्मेंस। गलत। सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है, किस कहाँ बदलती है? क्लोरोप्लास्ट में। फोटोसिंथेसिस रिएक्शन जो होती है वो बच्चा क्लोरोप्लास्ट में ही होता है। किस में होता है? क्लोरोप्लास्ट में होता है। हम जानते थे धोखा खाओगे, हमको उम्मीद थी तुम लोग ए ऑप्शन बताओगे। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण का उपोत्पाद कौन सा है? यानी कि कौन सा बाई प्रोडक्ट? सब पढ़ाया हुआ है, बताओ आंसर क्या होगा। प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन सी गैस निकलती है? बताओ सुरुचि देवी जी बताइए। तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या होगा? सब लोग बताओ मेरे लाल। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका सही जवाब क्या है? तो इसका सही जवाब है ऑक्सीजन। क्या होगा? Oxygen is the correct answer. अगला क्वेश्चन देखो बालक, लिखा सूर्य की प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, हरे पौधे निम्नलिखित में से कौन सी गैस उत्सर्जित करते हैं? सब लोग बताओ। Hydrogen, carbon dioxide, oxygen, nitrogen. तो बताइए इसका आंसर क्या होगा, सब लोग बताइए। तो यहाँ पे अगर बात करें तो इसका आंसर क्या होगा, सब लोग फटाफट बताइए। बहुत अच्छे मेरे लाल। तो इसकी अगर बात करें तो इसका सही जवाब क्या है? Hydrogen, carbon dioxide, oxygen, nitrogen. तो यहाँ पे सूर्य के प्रकाश संश्लेषण में कौन सी गैस उत्सर्जित करते हैं? उत्सर्जित करने की बात करेंगे तो किसको उत्सर्जित करते हैं? ऑक्सीजन को। ग्रहण कौन सी करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड को। लिखा है प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? प्रकाश संश्लेषण की अगर बात करें तो कौन सी गैस उसके लिए आवश्यक है? सभी लोग बताइए बालक। प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक होती है?
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे मेरे लाल। तो इसके लिए अगर हम बात करें तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा कार्बन डाइऑक्साइड। क्या होगा? कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, क्लियर है, समझ में आई बात। तो आज क्लास में इतना ही रखेंगे। अब हम लोग मिलेंगे ब्रेक के बाद, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। सब लोग स्वस्थ रहो, मस्त रहो, खुश रहो, खुशहाल रहो। और सभी लोग अगर सेशन पसंद आया है तो सब लोग सेशन को शेयर ज़रूर करें लोगों को, सभी लोग सेशन को लाइक ज़रूर करें और बाकी लोगों को फॉरवर्ड करें। तो चलिए मिलते हैं अब ब्रेक के बाद, तब तक के लिए tata bye bye, thank you, all the best, good luck. सब लोग स्वस्थ रहो, मस्त रहो, बाय बाय।